अ़ैसा कि आप सभी के बतादीजिए वीटे एक हफ़्ते पहले यहां पैक काम लागा हुआ था, इसको बनाने के कार चल दे लो पुलिस पानी भर जा लिया था, इसको पास करने के लिए काम लगा हुआ था जो कि अब इसको काम बंद कर दिया गया है लेकिन यहां पर कोई भी काम पूरा ने किया गया है पूरी तरह से इसको बनाया ने गया है पूरा काफी लापरवाही की गई है रेलवे के द्वारा और रेलवे के दारवाही काम लगाते हैं यहां पर पुलिया आप लोग देख र चलते हैं देखते हैं यहां पे काम में बहुत बिकार हुगा अजय करके पुल में पूलेया की अंदर काफी जयादा पानी भर गया है तो इसका निकासी के लिए कोई वियोस्था ने किया न सिस्टिति हैंकude आपको बना है नया पूलिया बना यह पॉलिया पर नीचे नाली बना दिया जाए Lebs क्योंकि आवा गमन में काफी दिक्कत हो रही है आगे आप लोग देख रहे हैं उसके नीचे काफी ज्यादा पानी बरा गया जिसक बताते हैं जनता जौनपूर की जनता काफी परिसान है तरस्त है इस पुलिया के नीचे से आने जाने में कावी असमर्थ है और इसके पहले ए यहां पर काम लगा हुआ है इसको बंद किया गया तो आज हम आए अपडेट देने के लिए तो पता चला कि यहां पर कोई काम ने किया गया है पानी जसके तस भरा है उधर देखिए लोग अब कि तो खरी बिलरहुए डिखे घाले लेगे जा रहा है काफी ऍसमें भर गया पापी जर चराते जा रहा है और बहुत ही जहां की इस्थिती है यहां फूलिया बन गया लेकिन पानी निकासि के लिए कोई विवस्ता नहीं हैं तो काफि निंदनि हैं काफे देस्ता सुचारू रूप से नहीं चलाई जा रही है तो हम उमिद करते हैं रेलवे के तमाम अधिकारियों से कि जो पुलिया नया बना है उसके नीचे पाने निकासे के लिए उत्तम विवस्था करें नाली बनाएं ताकि आवा गवनम दिक्कत कोई न हो तो दोस्तों उमिद करते हूँ आप सभी का आज का यह अपडेट है जो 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 पुलिया बना है तो उसका अच्छा लगा होगा तो वीडियो अच्छी लगिए तो लाइक करेगा चैनल पर नहीं को चैनल को सब्सक्राइब करेगा फिर मिलते हैं ऐसे नेच्ट अपडेट में तब तक लिए जय इन पंदे मातरम